मूवी के स्टार्टिंग सीन में हम एक वेल डेवलप्ड सिटी को देखते हैं, जिसका नाम एडवेंचर सिटी है। वहाँ हम एक कछुए को भी देख पाते हैं, जो रोड को क्रॉस कर रहा था। तभी वहाँ पे हम गस नाम के एक ट्रक ड्राइवर को देख पाते हैं, जो एक ही समय में दो दो काम कर रहा था और वो ड्राइव करते समय जूस भी पीता हुआ आ रहा था। तभी अचानक उसका बैलेंस बिगड़ जाता है और उसका सारा जूस उसके सीट पर गिर जाता है। ट्रक का बैलेंस बिगड़ने की वजह से वो ट्रक को संभालने की कोशिश करने लगता है, लेकिन तभी उसके सामने वो कछुआ आ जाता है और उसे बचाने के चक्कर में वो ब्रिज पे आधा लटक जाता है, जहाँ ब्रिज के नीचे से एक बोट गुजरती है और ट्रक ड्राइवर उस बोट वाले आदमी से हेल्प माँगता है। तब ट्रक ड्राइवर कहता है कि जल्दी से पुलिस को बुलाओ, लेकिन वो बोट वाला आदमी कहता है कि अब तुम्हें PAW PATROL ही बचा सकते हैं। तब वो PAW PATROL को कॉल लगा देता है और तभी हम मूवी के सारे मिनी कैरेक्टर को देखते हैं। तब हम PAW PATROL के अंदर छह मेंबर को देखते हैं और ये सारे छह मेंबर पपीज थे, जिसमें सबका नाम मार्शल, चेस, रोकी, जुमा, सकाय और रेबल था और इनमें इनका एक लीडर भी होता है जिसका नाम राइडर था, जिसके बाद हमें पता चलता है कि इस शहर में आने वाली हर एक छोटी बड़ी समस्याओं के साथ ये सारे PAW PATROL ही लड़ते हैं और उनके सारे ग्रुप मेंबर के पास अपनी अपनी गाड़ियाँ भी थी, जिसके बाद PAW PATROL हमेशा की तरह उस आदमी को बचाने के लिए निकल जाते हैं और सबसे पहले उस रास्ते को वो लोग बंद कर देते हैं ताकि वहाँ पे कोई भी डिस्ट्रैक्शन ना हो, जिसके बाद चेस उस ट्रक ड्राइवर की हेल्प करता है और वो ट्रक ड्राइवर बच जाता है, जिसके बाद ये लोग उस कछुए को अपने पास लेके उसको उसकी फैमिली के पास छोड़ देते हैं। अगले सीन में हमें एडवेंचर सिटी को दिखाया जाता है, जहां कुछ ही समय पहले इलेक्शन हुआ है और आज वहां उसका रिजल्ट आना था, जहां हमें दिखाया जाता है कि हमिंगर नाम का आदमी उस इलेक्शन को जीत चुका है और उसकी खास बात यह है कि उसे कैट्स बहुत ज्यादा पसंद है और उसे डॉग और पपीज से बहुत ज्यादा नफरत भी है। वहीं हम लिबर्टी नाम के एक पपी को देख पाते हैं, जिसका हमेशा से सपना था कि वो PAW PATROL का मेंबर बने और जब वो देखती कि हमडिंगर इलेक्शन जीत गया है तो वो PAW PATROL को कॉल करके उनसे हेल्प मांगती है, क्योंकि सबको ये बात अच्छी तरीके से पता था कि हमडिंगर एक ऐसा इंसान है जिसे बहुत जल्दी गुस्सा आ जाता है। राइडर भी एडवेंचर सिटी को बचाने के लिए मान जाता है, लेकिन तभी हम वहाँ पे चेस को देखते हैं जो शहर में जाने से उनसे मना करता है और वो ऐसा इसलिए कहता है क्योंकि शहर में बचपन में उसके साथ एक बुरा हादसा हुआ था। तब राइडर खुद चेस के पास जाके उसे मोटिवेट करता है और वो उसे कहता है कि अब तुम पहले वाले चेस नहीं हो और तुम एक ऑफिसर हो जो PAW PATROL के साथ मिलकर शहर को बचाते हैं, जिसे सुनने के बाद चेस भी काफी ज्यादा मोटिवेट हो जाता है और वो एडवेंचर सिटी जाने के लिए तैयार हो जाता है। जिसके बाद ये सभी लोग वहाँ से निकल जाते हैं और रास्ते में हमें सभी पपीज को देखने के बाद यही पता चलता है कि ये लोग एडवेंचर सिटी के लिए काफी ज्यादा एक्साइटेड हैं। जिसके बाद हम मेयर को देख पाते हैं जो एक लड़की के साथ लैब में क्लाउड कैचर मशीन के ऊपर डिस्कशन कर रहा था और वो कैंड्रा से कहता है कि जल्दी इस शहर में मेरा फायर वर्क शो होने वाला है और वो कैंड्रा से ये भी कहता है कि तुम क्लाउड कैचर मशीन से यहाँ के सारे बादल साफ कर दो।
जिसपे केंड्रा उसे कहती है कि ऐसा करना हमारे लिए खतरनाक हो सकता है, लेकिन मेयर उसकी कोई भी बात नहीं सुनता, जिस वजह से केंड्रा को क्लाउड कैचर मशीन को चला के वहाँ के काले बादल को हटाना पड़ता है। वहीं PAW PATROL की कंप्लीट टीम अपने लोकेशन पे पहुँच जाती है जहाँ पे उन्हें रुकना था, और वो बिल्डिंग काफ़ी ज़्यादा एडवांस थी, जिसे देखने के बाद ये लोग काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाते हैं। जिसके बाद मेयर का फायर वर्क शो शुरू हो जाता है, जहाँ पहले तो फायर वर्क शो बहुत अच्छी तरीके से चल रहा था, लेकिन थोड़ी देर में पटाखों का बैलेंस इधर उधर बिगड़ने लगता है और वो लोगों के घरों में जाने लगते हैं, जिसे देखने के बाद शहर के सारे लोग काफ़ी ज़्यादा डर जाते हैं और सब लोग इधर उधर भागने लगते हैं। अपनी बिल्डिंग से PAW PATROL भी ये सारा नज़ारा देख रहे थे और वो लोगों को मुसीबत में देख के उन्हें बचाने के लिए वहाँ से निकल जाते हैं। पर वहाँ पे PAW PATROL लोगों को बचाने के लिए आए थे, ये बात मेयर को बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती, जिस वजह से वो गुस्सा होकर वहाँ से चला जाता है। वहीं चेस कुछ लोगों को बिल्डिंग में फंसा हुआ देखता है, जहाँ पर आग लगी थी, जिस वजह से सभी वहाँ पे पैरासूट लेके उन्हें बचाने के लिए जाते हैं। लेकिन वहाँ पे चेस लोगों को बचाने की जगह खुद ही मुसीबत में पड़ जाता है। तब राइडर भी वहाँ पे पहुँच जाता है और वो चेस को और बिल्डिंग में फंसे लोगों दोनों को एक साथ बचा लेता है, जिसे देखने के बाद सब लोग काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाते हैं और सभी लोग मल्टी PAW PATROL टीम का इंटरव्यू लेने लगते हैं, जहाँ चेस अभी भी इन सब चीज़ों से खुश नहीं था, जिसके बाद राइडर एक बार फिर से उसके पास जाता है और वो उसे मोटिवेट करता है। वहीं दूसरी तरफ़ हम मेयर को प्लान बनाते हुए देखते हैं कि वो कैसे PAW PATROL की छुट्टी करें। वहीं हम मेयर को एक बार फिर से एक्सपेरिमेंट करते हुए देखते हैं, जहाँ वो मेट्रो को रोलर कोस्टर राइड में बदल देता है और वो ऐसा इसलिए करता है क्योंकि लोगों को एडवेंचर सिटी में एक्चुअल में एडवेंचर मिले, जिसके बाद सब लोग वहाँ पे टेस्ट राइड के लिए बैठते हैं और यहाँ भी मेयर का प्लान फेल हो जाता है और वो वहाँ के सारे लोगों की ज़िंदगी मुसीबत में डाल देता है और ट्रैक टूटने की वजह से मेट्रो बड़ी आसानी से उल्टी लटक जाती है, जिससे डर के ये लोग मदद के लिए वहाँ पे चिल्लाने लगते हैं, जहाँ PAW PATROL एक बार फिर से इनकी मदद के लिए वहाँ पे पहुँच जाते हैं, जहाँ स्काई अपने हेलीकॉप्टर की मदद से मेट्रो को हवा में ही पकड़ लेता है। तब वहाँ पे मेट्रो पिलर टूटने लगता है, जिस वजह से PAW PATROL तुरंत ही वहाँ पे सीमेंट जमा देते हैं, जिसके बाद चेस लोगों को बचाने के लिए बिल्डिंग के ऊपर चढ़ जाता है, जहाँ वो अपने ऊपर लगे रोपको को मेट्रो से चिपका देता है। तब चेस हाइट को देख के काफ़ी ज़्यादा डर जाता है, जिसे देखने के बाद हमें पता चलता है कि चेस को हाइट का फोबिया है। नीचे से राइडर भी ये सब कुछ देख रहा था और वो मार्शल से चेस की मदद करने के लिए कहता है और वो स्काई से उसे नीचे उतारने के लिए कहता है और वहाँ पे स्लाइडर लगाने की वजह से वहाँ के सारे लोग भी बड़ी आसानी से बच जाते हैं, जिसे देखने के बाद चेस को खुद में काफ़ी ज़्यादा गिल्टी फील होती है। तब राइडर उसे कुछ दिनों के लिए आराम करने की सलाह देता है, जिसे सुनने के बाद उसको राइडर की बात बुरी लग जाती है और वो राइडर को बुरा भला कह के वहाँ से भाग जाता है। तब रास्ते में उसे मेयर हमदिंगर के दो आदमी मिल जाते हैं और वो दोनों मिलकर इस मौके का फ़ायदा उठा के उसे किडनैप कर लेते हैं, जिसके बाद उन्हें पपी स्कूल जेल में ले जाया जाता है और वो लोग उसे वहाँ पे कैद कर देते हैं, जहाँ ऑलरेडी बहुत सारे पपीज थे। दरअसल ये जेल मेयर ने जानबूझ के डॉग्स के लिए बनवाई थी, क्योंकि उसे डॉग और पपीज बिल्कुल भी पसंद नहीं थे।
दूसरी तरफ़ राइडर भी चेस को ढूंढते ढूंढते एक शॉप पे पहुँच जाता है, जहाँ पहुँचने पे उसे पता चलता है कि शहर के बहुत सारे डॉग्स और पपी गायब हो गए हैं। और ये देखने के बाद PAW PATROL की टीम समझ जाती है कि ये सारा काम मेयर का ही होगा, क्योंकि उसे ही डॉग और पपी से काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम है, जिसे देखने के बाद लिबर्टी राइडर को एक आइडिया देती है और वो उससे बोलती है कि क्यों ना मैं जानबूझ के मेयर के आदमियों से खुद को किडनैप करवा लूँ, और जब मेयर मुझे बाकी पपीज और डॉग के पास भेजेगा तो तुम लोग मुझे फॉलो करते हुए मेरे पीछे आ जाना। जिसे सुनने के बाद राइडर भी उसकी बात मान लेता है और वो लोग जानबूझ के लिबर्टी को मेयर के पास भेज देते हैं और वो उनके पास जाके उन्हें परेशान करने लगती है, जिसे देखने के बाद मेयर के आदमी उसे पकड़ लेते हैं और मेयर के कहने पे उसे भी जेल में डलवा दिया जाता है। और जेल में पहुँचने के बाद लिबर्टी चेस से मिलके उसे इस सारी सच्चाई के बारे में बता देती है जिसपे चेस उसे कहता है कि तुमने ऐसा क्यों किया और अब तुम भी हमारे साथ यहाँ पे हमेशा के लिए फंस चुकी हो। तब लिबर्टी चेस को बताती कि मैं यहाँ पे पूरे प्लान के साथ आई हूँ। तभी वहाँ पे PAW PATROL पहुँच जाते हैं और वो लोग एक मशीन की मदद से वहाँ की दीवार को तोड़ देते हैं, जिस वजह से वहाँ के सारे डॉग वहाँ पे बच जाते हैं। जिसके बाद राइडर चेस को अपने साथ एक रोड पे ले जाता है, जहाँ राइडर को आज से बहुत समय पहले चेस उसी रोड पे मिला था। तब राइडर उसे कहता है कि मुझे आज भी अच्छी तरीके से याद है कि तुम मुझे यहीं मिले थे, लेकिन उस टाइम पे तुम बहुत ज़्यादा छोटे थे, लेकिन तुम बहुत ज़्यादा बहादुर भी थे और तुम अकेले ही इस बड़ी सी रोड वाली जगह पे अकेले सामना करते थे और तुम हमेशा से एक हीरो हो, जिससे चेस काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट हो जाता है और राइडर उसे फिर से PAW PATROL की टीम में आने के लिए कहता है, जिसपे चेस भी उसकी बात आराम से मान लेता है। अगली सीन में हम मेयर और केंड्रा को देखते हैं, जहां केंड्रा मेयर को बताती है कि काफ़ी समय से क्लाउड कैचर मशीन चल रहा है, लेकिन मेयर को ये बात बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती और वो उसे ऐसा करने से मना करता है और वो क्लाउड कैचर मशीन का रिमोट भी तोड़ देता है, जिसके बाद केंड्रा वहाँ के सारे मजबूर लोगों को इसके बारे में बताने की कोशिश करती है, लेकिन मेयर वहाँ भी उसको कुछ बोलने नहीं देता और वो वहाँ पे सबको अनाउंस करता है कि मैंने इस शहर की सबसे बड़ी बिल्डिंग बनाई है, जिसके सबसे टॉप फ्लोर पे मेरा ऑफ़िस है जो कि पर्पल कलर का है, क्योंकि पर्पल कलर मेरा फेवरेट कलर है। तभी हम क्लाउड कैचर मशीन को देख पाते हैं, जिसमें बादल ज़्यादा भरने की वजह से वो क्रैश हो जाता है और उसमें जमे हुए सारे काले बादल वहाँ पे फैल जाते हैं, जिस वजह से वहाँ पे तेज आंधी, तूफ़ान और बारिश होने लगती है, जिसे देखने के बाद एक बार फिर से शहर के सारे लोग काफ़ी ज़्यादा डर जाते हैं और वो मदद के लिए PAW PATROL को कॉल करते हैं, जिसके बाद पूरी PAW PATROL की टीम लोगों की मदद करने के लिए वहाँ से निकल जाते हैं, जहाँ राइडर लिबर्टी की बहादुरी को देख के उसे भी अपनी टीम में शामिल कर लेता है और ये सभी मुसीबत में फंसे लोगों की मदद करने के लिए वहाँ पे पहुँच जाते हैं, जहाँ राइडर सबसे पहले स्काई को ऑर्डर देता है कि तुम यहाँ पे जाके क्लाउड कैचर मशीन को नीचे लाओ और राइडर खुद उस बिल्डिंग पे चढ़ जाता है जहाँ पे मेयर फंसा हुआ था, जहाँ वो मेयर को एलिवेटर के ज़रिए नीचे भेज देता है। तभी आंधी तूफ़ान ज़्यादा होने की वजह से वो बिल्डिंग टूटने लगती है, जिसके अंदर राइडर फंसा हुआ था।
जिसे देख के चेस डिसाइड करता है कि वो जाके राइडर को वहाँ पे बचाएगा। तब ऊपर जाने पे चेस की एक बार फिर से रोप टूट जाती है, जिसे देखने के बाद वो काफ़ी ज़्यादा घबरा जाता है, क्योंकि उसे हाइट देखने की वजह से काफ़ी ज़्यादा डर लग रहा था। तब चेस को राइडर की एक बात याद आती है कि तुम बहुत बहादुर हो और तुम्हें अपने डर पे काबू करना चाहिए, जिस वजह से चेस राइडर को बचाने के लिए वहाँ से जंप लगा लेता है और वो राइडर को बचा भी लेता है। वहीं हम क्लाउड कैचर मशीन को भी देख पाते हैं, जो कि अब आउट ऑफ़ कंट्रोल हो चुका था। तब कुछ समझ ना आने की वजह से स्काई अपने हेलीकॉप्टर को उस मशीन से क्रैश करवा देता है और वो खुद वहाँ से कूद जाता है, जिस वजह से क्लाउड कैचर मशीन वहाँ पे ब्लास्ट हो जाती है और उसी ब्लास्ट के बाद शहर में सब कुछ पहले की तरह नॉर्मल हो जाता है। वहीं हम मेयर को भी देख पाते हैं जो छुपके से वहाँ से भाग रहा था, लेकिन PAW PATROL मेयर को वहाँ पे दबोच लेते हैं, जिसके बाद PAW PATROL को वहाँ पे गोल्डन की दी जाती है और उसी टाइम पे राइडर लिबर्टी को भी PAW PATROL का ऑफिशियली हिस्सा बना लेता है। तभी इन्हें एक और डॉग का कॉल आता है जो इनसे हेल्प मांग रहे थे, जिसके बाद इनकी पूरी टीम उनकी मदद करने के लिए सेकंड मिशन पे निकल जाते हैं और ये मूवी यहाँ पे खत्म हो जाती है।